गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है shiksha news यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, जो मैं आज आपके लिए लाइव आया हूँ वो मैं इस कारण लाइव आया हूँ, जैसे आपको पता है कल एनटीपीसी और ग्रुप डी और पैरामेडिकल रेलवे की जो बहुत बड़ी भर्ती थी, जो रेलवे जो है एक आपको डेट देता जा रहा था, कभी दो महीने आगे हो जा रहा, कभी तीन महीने आगे हो जा रहा था। फाइनली जो है आपको कल पता चल भी गया होगा कि हमारी जो रेलवे की परीक्षा है वो 15 दिसंबर यानी इस ईयर के लास्ट लास्ट में जो है परीक्षा कराने को वो तैयार हो गया है। वो भी रेलवे जो तैयार हुआ है, जिन भी लोगों ने और जिन भी स्टूडेंट ने, भाई ने, बहन ने, जिन्होंने भी और काफ़ी यूट्यूब चैनल ने भी प्रोटेक्ट किया है, इस पे आवाज़ उठाई है, मैं उनका जो है बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपकी जो है कम से कम अब आपको ये पता चल गया है कि हम अगर हम पहले बच्चों को ये नहीं पता चल रहा था कि अगर हम रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो उनको पता ही नहीं चल रहा था कि इसका एग्ज़ाम होगा भी या नहीं होगा। बट मैंने आपको shiksha news पर हमेशा कहा था कि अब अगर आपने फॉर्म भरा है तो आपका एग्ज़ाम देखिए होना ही होना है, एग्ज़ाम तो देखिए होना ही होना है। तो फाइनली जो है रेल मंत्री पीयूष गोयल जी ने अपने ट्वीट में कह दिया है और आपको कल पता चल गया होगा, इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन भी रिलीज़ कर दिया गया था कि 15 दिसंबर 15 दिसंबर 2020 से केवल रेलवे सीबीटी वन कराने जा रहा है। अब सबसे बड़ा कारण अब ये हो जाता है कि बच्चों के मन में कि पहले एनटीपीसी होगा या ग्रुप डी होगा। जाहिर सी बात है, पहले फॉर्म आया था एनटीपीसी का, पहले जो है रेलवे एनटीपीसी ही करवाएगा, उसके बाद जो है ग्रुप डी पे ही जाएगा। अब फॉर्म की बात करें, फॉर्म नहीं पहले वैकेंसी की बात करें तो पैंतीस हज़ार प्लस देखिए वैकेंसी थी, आपको पता होगा, और एक लाख एक लाख प्लस जो है ग्रुप डी में वैकेंसी थी। तो बहुत बड़े स्तर का एग्ज़ाम है। देखिए रेलवे को जो टाइम लगा है वो भी छटनी करने में टाइम लगा है। अभी आपके पास देखिए तीन महीने हैं, तीन महीने में जो है रेलवे अपनी पूरी तैयारी कर रहा है। इन्होंने जो दिसंबर का टाइम दिया है बिल्कुल फिक्स टाइम दिया है, क्योंकि आपको पता है अक्टूबर और नवंबर में देखिए दशहरा दशहरा और दुर्गा पूजा और दीपावली हो जाती है नवंबर तक। तो रेलवे जो है दिसंबर तक जो है अपनी सारी नवंबर के लास्ट तक जो है सारी तैयारी पूरी कर लेगा और 15 दिसंबर से जो है आपका एग्जामिनेशन हो जाएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स मैं आपके इनकी ऑफिशियली नोटिफिकेशन पे लेके चलता हूँ, मैं आपको ऑफिशियली नोटिफिकेशन बताता हूँ कि रेलवे की जो परीक्षा का जो है कार्यक्रम है वो क्या नोटिफ क्या नोटिफिकेशन दिया है रेलवे ने, क्या नहीं दिया है। क्योंकि shiksha news का भी हमेशा उद्देश्य यही रहता है कि आपको बेहतर और अच्छी जानकारी देना विद प्रूफ के साथ। ठीक है फ्रेंड, चलिए फिर इनके नोटिफिकेशन पे लेके चलता हूँ मैं आपको। ठीक है फ्रेंड्स।
तो friends, Indian railway start computer based test vacancy from 15 December 2020। इनके कहने का मतलब यही है कि पंद्रह, 15 दिसंबर 2020 से जो है आपका सी बी टी वन ले लिया जाएगा। और ये जो पोस्ट अपडेट की गई थी, ये देखिए कल ही अपडेट की गई थी, पाँच सितंबर, अ, पाँच सितंबर शाम के 7 बजे के आसपास जो है इनका एक नोटिस जारी किया गया था, जो पीआईबी दिल्ली से इनका जो है नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया था। और ये जो बात कर रहे हैं Indian railway has the, uh, three type of vacancy. हाँ जी, थ्री टाइप की जो इन्होंने कहा कि रेलवे में जो वैकेंसी थी थ्री टाइप की वैकेंसी थी। 35,208 जो वैकेंसी थी एनटीपीसी के लिए थी, फिर एक ग्रुप डी के लिए थी, ग्रुप डी की वैकेंसी थी जिसे लेवल 1 बोलते हैं, और, और उस, और एक थी पैरामेडिकल के लिए। और ये जो फॉर्म भरे गए थे आरआरबी ने जो ये फॉर्म है 2 करोड़ 40 लाख के आसपास जो है फॉर्म भरे गए थे कोविड नाइन्टीन के कारण। इन्होंने ये भी बोला गया है कि कोविड नाइन्टीन के कारण जो है इसकी भर्ती, अ, भर्ती जो है अभी तक प्रतिज्ञा है वो उसमें जो है, अ, काफ़ी जो है दिक्कत आ रही थी। बट जैसा कि अब, अ, सामान्य होता जा रहा है, जैसे है ना अभी जैसे लॉकडाउन च-, तो अभी चल ही रहा है, बट यह है कि अब लोगों को लॉकडाउन के कोविड में रह के ही जो है कुछ ना कुछ देखिए गतिविधियाँ शुरू करनी ही पड़ेगी। तो यही बोला गया है railway, railway now the comment first state of computer based test from 15 December 2020। मतलब इन्होंने अभी तक एक शॉर्ट नोटिफिकेशन में यही बोला गया है कि 15 दिसंबर 2020 को जो है आपका रेलवे का जो सी बी टी वन है, शायद एन टी पी सी ही की बात हो रही है, सबसे पहले जो है एन टी पी सी ही होएगा, ठीक है। तो ये शॉर्ट नोटिफिकेशन था, तो काफ़ी यूट्यूब चैनल ने, काफ़ी बच्चों ने जो है प्रोटेस्ट किया है, ये ट्विटर पे, ट्विटर पे ट्वीट किया है, मतलब काफ़ी इतने ट्वीट आ गए, इतने ट्वीट आ गए कि रेलवे, इंडियन रेलवे को अनाउंस ही करना पड़ा कि उनकी जो है उन, उनका जो है एग्ज़ाम डेट का कार्यक्रम क्या होगा क्या नहीं होगा। फाइनली चलो उन्होंने खुद तो बता ही दिया, आपको कुछ हिंट तो दे ही दी कि 15 दिसंबर तक हम जो है सी बी टी वन लेने वाले हैं। तो आपको उसी तरह तैयारी में लगना है। और जो भी, जिन भी बच्चों आपकी सपोर्ट के कारण जो है ये इन्होंने एग्ज़ाम डेट बताई गई है, और काफ़ी चैनल वाले को जो है मैं बहुत बहुत ज़्यादा धन्यवाद देता हूँ, खुद shiksha news द्वारा भी और जितने भी चैनल जो है इस मुहिम में लगे हुए थे। तो आपको जो है इस डेट पता चल गई है, अब जो है आपको तैयारी और भी ज़्यादा कर देनी चाहिए, क्योंकि हमारा जो है आपका लक्ष्य पता चल गया है कि आपका एग्ज़ाम जो है दिसंबर में हो, ले लिया जाएगा। दिसंबर, जनवरी, फरवरी, तीन महीने जो है एग्ज़ाम जाएगा और उसके बाद जो है ग्रुप डी। तो इसमें जो है मतलब हो गया है। अब अब आपको जो है अपनी तैयारी पे जो है चार चांद लगा देने चाहिए। अगर आप पहले तैयारी कम कर रहे थे तो अब अपनी तैयारी को बढ़ा दीजिए। आप प्रैक्टिस सेट लगाइए, प्रैक्टिस सेट के बाद ऑनलाइन टेस्ट दीजिए, है ना, क्योंकि आपका एग्ज़ाम जो है ऑनलाइन ही होगा तो आपको ऑनलाइन ही देना पड़ेगा। अगर कुछ भी दिक्कत आती है तो shiksha news यूट्यूब चैनल हमेशा आपके साथ खड़ा है और आगे भी खड़ा रहेगा। तो मेरे को यही जानकारी देनी थी कि फाइनली इतने टाइम के बाद जो है रेलवे की जो एग्ज़ाम डेट अनाउंस कर दी गई है, तो आप जो है इनकी तैयारी पे लगे रहिए। कुछ अगर नहीं समझ में आती, कुछ भी दिक्कत है तो आप जो है shiksha news पे shiksha news पे कमेंट करके बता दीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड फिर इस वीडियो में मैं इतना ही रखता हूँ और आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप हमारे channel shiksha news YouTube channel को जो है सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन जरूर दबा लें, क्योंकि आपको जो है latest notification, results, admit card की जानकारी जो है वो सबसे पहले मिलेगी। चलिए फ्रेंड्स, फिर आपका बहुत बहुत धन्यवाद।